शागरमन्थन शास्रों में गाया हुआ है, देवताओं ने और आसुरों ने, दोनों ने मेल करके शागरमन्थन किया। अभी ब्रामनों की दुनिया की बात है, परमात्मा बाप, संगम्यग में जब शाष्टी पर आते हैं तो ये ज्ञान सागरमन्थन का कारी चलता है। अभी ब्रामनों की रची हुई जो दुनिया है, ब्रह्मा द्वारा जो नई शाष्टी रची जा रही है। उस ब्रह्मा द्वारा रची हुई शाष्टी में रावण कुम्भग्रन मेगना जैसे असुर भी कारी कर रहे हैं। और जो देव आत्में बनने वाली आत्में हैं वो भी कारी कर रहे है। ये देव और आशुर का संग्राम ये ज्ञानमंथन का संग्राम है। अपने अपने पूर जन्मों में जिन आत्मों ने जैसे जैसे कर्म किये हैं। दुष्ट कर्म किये हैं या सेष्ट कर्म किये हैं। उन कर्मों के आधार पर हर आत्मा की मनंचिंतन मंथन की चाल चलती रहती है। जो उनने सेष्ट कर्म किये हैं उनका मंथन सेष्ट चलता है। परमात्मा की स्रीमत के आधार पर चलता है। उसमें मनुश्रीमत या मनमत मिक्स नहीं होती। और जिन आत्मों पूर्जन्मों में ब्रष्क गर्म किये हैं, पाप गर्म किये हैं, जरूर किसी से प्रभावित होकर किये होंगे। तो ओ आत्में मनमत और मनुश्रीमत मिक्स करके मन्थन चलाती है। उल्टा उल्टा आर्थ निकालती है ये शुरियवाणी का। क्योंको उनके अंदर वैसे संस्कार भरे हुए है। स्वार्थ पूरक संस्कार मन्थन की गथी को प्रहवित करती है। अभी बाप दादा का कहना है। कि तुम बच्चों को मन चिंतन मंथन से वो सार निकालना चाहिए ग्यांदर। कहते हैं क्रश्न ने मक्खन खाया। तो क्रश्न ने सिर्फ मक्खन खाया ही होगा या मक्खन निकाला भी होगा। कुई ऐसे विशेश अनुहो लोगों के सामने रखो। क्योंकि आर्टिकल प्रैक्टिकल अनुहों का प्रभाव जाद पड़ता है।